Hello everyone, welcome back to another class बच्चों। और आज आप सोच रहे होंगे कि रोटेशनल मोशन के चैप्टर के बीच में ये circular motion पार्ट थ्री कहाँ से आ गया। तो मैं आपको याद दिला देता हूँ, circular motion पार्ट टू में हमने बैंकिंग ऑफ रोड्स तो कर लिया था, but vertical circular motion, vertical circular motion ये हमारा टॉपिक रह गया था बेटा, राइट। और अभी रोटेशनल मोशन में उसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि आपको टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और एंगुलर एक्सेलरेशन ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तभी आप रोटेशनल मोशन बहुत अच्छे से समझ पाओगे, राइट। तो क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, सब कुछ बढ़िया है? तो जल्दी से एक बार दिल बना दो बेटा, और ये टॉपिक आज हम फिनिश कर लेते हैं, फिर कल से दोबारा है ना मोमेंट ऑफ इनर्शिया के साथ हम लोग कंटिन्यू कर लेंगे रोटेशनल मोशन में। बट ये चैप्टर अभी जरूरी है, ये टॉपिक अभी जरूरी है, और एनीवेज उस दिन हो नहीं पाया था तो let's kill it today, right. चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चों आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब बटन नीचे दिख रहा होगा वीडियो के, उसको दबा दो, बेल आइकन पे भी क्लिक कर दो ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइम पे मिल जाएं। ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप का नेम है Unacademy NEET Toppers, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं टी डॉट एम ई स्लैश ये टाइप करके। और यहाँ पे आपको हर सेशन के पहले एक नोटिफिकेशन आ जाता है, आपके प्यारे प्यारे टीचर्स एक छोटा सा वीडियो मैसेज डाल देते हैं जिससे आप मोटिवेटेड रहते हो क्लास करने के लिए, राइट। तो कई बार आपको ऐसा लगता है कि क्लास आज करें नहीं करें, लेजी सा फील हो रहा है, हो सकता है टेलीग्राम ग्रुप के अंदर वो वीडियो मैसेज देख के आपका मन कर जाए और आप क्लास कर लो, और अगर क्लास कर लोगे तो एंड में फायदा तो आपका ही है, right everyone. Yes, classes miss नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ आपको इंश्योर करना चाहिए। बेटा हम आपको यूट्यूब पे तो सब कुछ फ्री में पढ़ा रहे हैं, स्पेशल क्लासेस भी होती हैं, बट साथ ही साथ आपके पास अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन का भी ऑप्शन है जो आपको डेफिनेटली कंसिडर करना चाहिए अगर आपकी प्रिपरेशन पूरी अच्छी तरीके से नहीं हो पा रही है, क्योंकि बेटा कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई है, लोग 720 में 720 आजकल स्कोर कर रहे हैं, you know that right, two people have done that in 2020 NEET. तो आपको भी बिल्कुल अपने टोस पे रहना पड़ेगा, आपको बहुत अच्छे से अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। अगर डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, इंटरैक्शन नहीं हो पा रहा है एजुकेटर्स के साथ, साथ ही अगर आप लाइव पोल्स और लीडर बोर्ड में आपको ज़्यादा फील आती है, जो कि हमेशा आती है, ऑब्वियस सी बात है, तो बेटा आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे लाइव क्लासेस होती हैं, interaction with educator is possible here. Live polls आप जब दोगे ना अपने आंसर्स और आप देखोगे सही हुआ नहीं हुआ, लीडर बोर्ड में मेरा नाम आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो बेटर आपको फीडबैक मिलता है अपनी तैयारी का और आपका कॉन्फिडेंस भी इससे थोड़ा बूस्ट होता है बच्चों, राइट। टेस्ट सीरीज मिलेगी विथ एनालिसिस, और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मुझे यूएसपी लगती है इसकी वो है live doubt clearing session. Generally हम थंब रूल कहते हैं कि 72 आवर्स में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाने चाहिए, स्पेशली फिजिक्स में 72 आवर्स से ज़्यादा रह गए तो प्रॉब्लम्स बढ़ती जाती हैं, इंटरेस्ट खत्म होता जाता है बेटा। तो लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन हर तीन सेशन के बाद होता है, मतलब after every three sessions, fourth session is a live doubt clearing session, जहां पे आपके टीचर्स खुद आपके डाउट क्लियर करते हैं, तो फील अलग लेवल की आती है। और बेटा ये है वो प्लेटफॉर्म जहां पे पढ़ाई होती है, जो कि बहुत अमेजिंग है, सिर्फ पढ़ाई के लिए बना हुआ है, राइट। तो सब्सक्रिप्शन लेने से आप डेफिनेटली अच्छे फ्लो पे आके पढ़ाई कर सकते हैं। Top educators, best educators of India are teaching here obviously. अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो दो ऑप्शंस हैं, एक प्लस है और एक आइकॉनिक है। प्लस में जो बेनिफिट्स मैंने आपको बताए अभी वो मिल जाएंगे प्लस में, लेकिन आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में सबसे अच्छी चीज़ है, इसकी यूएसपी क्या है, पर्सनल कोच मिलते हैं आपको यहाँ पे। पर्सनल कोच का काम क्या होता है, अंडरस्टैंडिंग योर सिचुएशन, कि आप किस सिचुएशन में हो, कैसे आप पढ़ाई कर पा रहे हो, और उसके हिसाब से आपको एक्सपर्ट गाइडलाइंस देना, कैसे कैसे क्या क्या करना है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ स्टडी प्लानर देना। तो स्टडी प्लानर मतलब कब आपको केमिस्ट्री का कौन सा चैप्टर पढ़ना है, कैसे फिजिक्स को मैनेज करना है थ्रू आउट द ईयर, कैसे बायोलॉजी में कब कब क्या क्या कैसे कैसे पढ़ना है, एवरीथिंग। क्योंकि ये कई बच्चे खुद से प्लान नहीं कर पाते, लेकिन सोचो आपके पास अगर कोई एक्सपर्ट है जिन्होंने या तो नीट क्रैक किया हुआ है खुद ही, या तो उनको बहुत सारा एक्सपीरियंस है बच्चों को गाइड करने का, when they will tell you the planner बेटा, तो आप बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कर पाओगे, राइट। तो प्राइसेस ऐसे कुछ हैं कि वन ईयर प्लस का सब्सक्रिप्शन 34,650 का है, टू ईयर का 50,400 का है, और अगर आप आइकॉनिक में जाना चाहते हैं तो ये प्राइसेस 58,500 हो जाएंगे और 90,000। प्राइसेस आर हायर बिकॉज आपको पर्सनल कोच मिल रहा है। बट बेटा दोनों जगह ये कोड लगेगा जीजी लाइव, यहाँ पे भी और इस पे भी, है ना। क्या कोड लगेगा? यस, जीजी लाइव कोड लगेगा और इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा बच्चों। और साथ ही साथ एक चीज मैं और बता दूं, आइकॉनिक में भी आपके पास सिक्स मंथ्स का ऑप्शन है which is around thirty four thousand rupees, और प्लस पे भी आपके पास सिक्स मंथ्स का ऑप्शन है। अगर सिक्स मंथ्स के लिए जा रहे हो तो आप आइकॉनिक का सिक्स मंथ ले लो, बेटर रहेगा आपके लिए, so that you will get the guidance as well, right. और तैयारी तो होती रहेगी प्लस पे, राइट एवरीवन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बेटा कहानी की शुरुआत करते हैं। बताओ जोश वोश हाई है, थोड़ा जोश दिखाओ यार, ऐसे नहीं चलेगा, है ना। दिल बनाइए अगर आप ये कंसेप्ट सीखना चाहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है बेटा, और इसको सीखने के बाद ही आपको रोटेशनल मोशन में जब हम वो टॉपिक्स करेंगे ना, torque, torque is equal to I alpha, वो सब तभी समझ में आएगा जब आज जो मैं आपको यहाँ पे छोटी सी क्लास में पढ़ाने वाला हूँ वो आपको अगर समझ में आ गया तो ठीक है। चलिए, तो एंशिएंट सिविलाइजेशन में, यानी कि कुछ दिनों पहले, है ना, एंशिएंट सिविलाइजेशन तो हम ऐसे ही कहते रहते हैं, बट हाँ कुछ दिनों पहले ही बेटा आपको ये पढ़ाया गया था कि uniform circular motion किस चिड़िया का नाम है। तो uniform circular motion में क्या चीज यूनिफॉर्म होती है? स्पीड यूनिफॉर्म होती है, स्पीड कांस्टेंट हो जाता है। वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं कह सकते क्योंकि डायरेक्शन चेंज होती है, बट हाँ स्पीड जरूर कांस्टेंट हो जाता है। और स्पीड के कांस्टेंट होने से ओमेगा कांस्टेंट हो जाती है, ये भी हमने देखा हुआ है, क्योंकि tangential speed is equal to what, omega into R, है ना। तो स्पीड कांस्टेंट है तो एंगुलर स्पीड भी कांस्टेंट है, और एंगुलर स्पीड के कांस्टेंट होने से अल्फा जीरो हो जाता है। यहाँ पे ए जीरो लिखा है, आप इसको लिख लो, अल्फा जीरो हो जाता है। ये टाइपो है, है ना, टाइपिंग मिस्टेक है, please don't mind. Alpha zero हो जाता है, और अल्फा क्या होता है? एंगुलर एक्सेलरेशन बच्चों। एंगुलर एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या है? D omega by D T. आप खुद ही सोच लो यार, तुम खुद ही बता दोगे। देखो क्या v constant है? तो क्या ओमेगा कांस्टेंट है? बिल्कुल है। अगर ओमेगा कांस्टेंट है तो d omega by d t क्या होगा? जीरो ही होगा, है ना। चेंज इन वेलोसिटी जीरो हो गया यार, तो जीरो ही होगा, और उसी को हम कहते हैं एंगुलर एक्सेलरेशन। तो एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो। इसका अगर आप डायग्राम देखेंगे तो कुछ ऐसा होता है, यहाँ पे है ना वेलोसिटी हर जगह आप देख लो, उसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट दिखेगा। देखो ये वाली लेंथ देखो v1 vector की, ठीक है, ये वाली लेंथ देखो, ये वाली लेंथ देखो, ये वाली लेंथ देखो, हर जगह आपको कांस्टेंट लेंथ देखने को मिल रही है, यानी कि स्पीड कांस्टेंट है, मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है वेलोसिटी का, सिर्फ डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया। लेकिन अब आता है नॉन uniform circular motion. बेटा नॉन uniform circular motion में एग्जैक्टली ऑपोजिट हो जाएगा जो यूनिफॉर्म में होता था उसका, है ना। तो नॉन यूनिफॉर्म में स्पीड भी कांस्टेंट नहीं होती है, स्पीड भी चेंज होती रहती है, और अगर स्पीड चेंज होती है बेटा तो ओमेगा भी कांस्टेंट नहीं रहेगा, है ना, क्योंकि वही formula v equal to omega r। अब सोचो जैसे जैसे v change होता जाएगा टाइम के साथ, है ना, सोच रहे हो v भी चेंज होता जाएगा, रेडियस तो कांस्टेंट है, ओमेगा चेंज होता जाएगा, रेडियस तो कांस्टेंट है, है ना। अच्छा जी, और अगर ओमेगा कांस्टेंट नहीं है तो अल्फा जीरो नहीं होगा, यानी कि this kind of circular motion has a particular value of alpha, जिसको आप प्यार से क्या कहते हो, नामकरण संस्कार क्या किया हुआ है इसका, एंगुलर एक्सेलरेशन। तो एंगुलर एक्सेलरेशन चलो रिवाइज करते हैं, ठीक है। बताओ एंगुलर एक्सेलरेशन कौन से circular motion में जीरो होता है? uniform circular motion, क्योंकि यूनिफॉर्म है, स्पीड कांस्टेंट है, ओमेगा कांस्टेंट है, तो अल्फा जीरो है। तो एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो कहाँ पे? यूनिफॉर्म में। और कहाँ पे जीरो नहीं होता है? एक ही बच गया अपना, नॉन यूनिफॉर्म। तो नॉन यूनिफॉर्म में जीरो नहीं होता है, alpha will have some value, it will not be equal to zero. कहाँ पे ओमेगा कांस्टेंट होता है? यूनिफॉर्म में। कहाँ पे ओमेगा कांस्टेंट नहीं होता है, चेंज हो जाता है नॉन यूनिफॉर्म में। बात समझ में आ गई? और ओमेगा चेंज होता है तो स्पीड का मैग्नीट्यूड भी चेंज होता रहता है। अब आप सोचोगे सर आपने यूनिफॉर्म का, है ना, ये कौन सा है? Uniform circular motion. Uniform circular motion का डायग्राम ऐसा बना जहां पे ये सारी लेंथ जो है वो बराबर हैं। तो नॉन यूनिफॉर्म का कैसा बनेगा? नॉन यूनिफॉर्म का बेटा ऐसा बनेगा, ठीक है, मतलब ये तो नहीं है, ये भी नहीं है, कहाँ गया? ओ गायब हो गया, मुझे ही बनाना पड़ेगा लगता है, मैं ही बना देता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। स्लाइड तो ऐड करवाई थी, लगता है एक के ऊपर दूसरी स्लाइड आ गई है, कोई बात नहीं, बड़े बड़े प्लेटफॉर्म में छोटी छोटी मिस्टेक्स होती रहती हैं, कोई नहीं बेटा, मैं बना देता हूँ नॉन uniform circular motion. पक्का नहीं है क्या? ऐसा कैसे हो सकता है? लेकिन यार मैंने ऐड करवाया था, आ, नहीं है, कोई बात नहीं। देखो ध्यान से सुनना, ये तो यूनिफॉर्म का डायग्राम है बेटा। नॉन यूनिफॉर्म में क्या होगा, देखो अगर ये वाली वेलोसिटी इतनी सी है मान लो, ठीक है, मान लो इतनी है, चलो ऐसा ऐसा वेक्टर दिख रहा है v1 का, तो बेटा v2 vector की लेंथ थोड़ी अलग हो जाएगी, हो सकता है कम हो जाए, हो सकता है ज़्यादा हो जाए, डिपेंड करता है। V3 vector का और कुछ लेंथ हो जाएगा, v4 vector का और कुछ लेंथ हो जाएगा। अगर आप देखोगे तो हर पॉइंट पे दिख रहा है ना, अरे परेशान मत होना, जीआईएफ डलवाया था बट आ नहीं पाया, हो जाता है कई बार, कोई बात नहीं। ये किसका डायग्राम है नमूनो? यूनिफॉर्म का, क्योंकि यहाँ पे सबका लेंथ बराबर, देखो ये लेंथ, ये लेंथ, ये लेंथ, ये लेंथ सब इक्वल है। बट यहाँ पे आप देखोगे तो ये लेंथ ज्यादा है, ये लेंथ कम है, फिर ये और कम है, फिर ये और बढ़ गया। बेसिक आइडिया ये है कि स्पीड का मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, ठीक है। अच्छा ठीक है, बात समझ में आ गई सर, कोई बात नहीं, सिंपल सी बात बता रहे हैं और क्या बता रहे हैं सर, यहाँ पे कांस्टेंट होगा, यहाँ पे कांस्टेंट नहीं होगा। डायग्राम बना के कौन सा कुछ बहुत बड़ी चीज बता दी है ना, डायग्राम में ये तो दिखाया कि लेंथ अलग अलग है। लेकिन अब बताऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट बात। जब बेटा आपको circular motion पढ़ाया गया था यूनिफॉर्म वाला, तो देखो एक बात बताई गई थी uniform circular motion में, एक बात बताई गई थी कि एक एक्सेलरेशन होना चाहिए हमेशा सेंटर की तरफ। कितने बच्चों को ये बात याद है, जरा मुझे बताओ जल्दी से चैट बॉक्स में बेटा, कितने बच्चों को ये बात याद है कि एक एक्सेलरेशन होना चाहिए हमेशा सेंटर की तरफ, और उसका, उसकी जो नामकरण संस्कार है वो कैसे करा गया है, एसी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। अरे याद आ रहा है ना, वो ना सिंपल सी बात कर रहा हूँ, कोई बहुत डिफिकल्ट चीज थोड़ी ना पढ़ा रहा हूँ, रिवीजन ही तो है। एसी होता है मतलब बेसिकली कोई भी circular motion पॉसिबल ही नहीं है जब तक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन प्रोवाइड कराया ना जाए। जैसे आपको बताया था ना, मैंने एग्जांपल्स बताया था कि प्लैनेट अराउंड सन क्यों रिवॉल्व हो रहे हैं, क्योंकि एक सेंट्रीपिटल फोर्स हमेशा लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स सेंटर की तरफ। वैसे ही न्यूक्लियाई के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स क्यों रिवॉल्व हो रहे हैं, क्योंकि हमेशा एक सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है सेंटर की तरफ। कौन सा फोर्स है वो? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है उस केस में, उससे हमें क्या फर्क पड़ता है, कोई भी फोर्स हो, एक फोर्स तो होना पड़ेगा। याद करो circular turning of a car, centre की तरफ लगने वाला फोर्स फ्रिक्शन, तो हर केस में एक सेंटर की तरफ लगने वाला फोर्स तो होगा, नहीं है तो circular motion नहीं होगा, सिंपल सी बात, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो एसी तो था। अब एक बात याद करो, याद क्या करना है, मतलब uniform circular motion में देखो ये सारी स्पीड कांस्टेंट थी ना बेटा, सारी स्पीड तो कांस्टेंट थी, हर जगह स्पीड का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट था, वी वी वी। तुम्हें पता है स्पीड की वैल्यू चेंज क्यों नहीं हुई? क्योंकि सेंट्रीपिटल फोर्स स्पीड के परपेंडिकुलर लग रहा था। भाई साहब याद करो वर्क डन का टॉपिक, देखो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इस तरफ है, है ना, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मतलब उस इंस्टेंट पे पार्टिकल इधर जाना चाहता है तो उसका डिस्प्लेसमेंट भी तो उसी तरफ है, इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट, टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो उधर ही तो आएगा, और जो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन है वो इधर है, फोर्स की डायरेक्शन इधर है, कोई वर्क नहीं हो रहा, समझो, बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट बात। तो ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स होता है ना, ये सिर्फ पार्टिकल का डायरेक्शन चेंज करता है। क्या चेंज करता है? सिर्फ पार्टिकल का डायरेक्शन चेंज करता है, मतलब उसकी मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी को चेंज नहीं कर पाता, चाह के भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये 90 डिग्री पे एक्ट कर रहा है हर पॉइंट पे। देख रहे हो, यहाँ पे भी 90 डिग्री, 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 और 90 डिग्री होने से उस फोर्स का वर्क डन जीरो हो जाएगा, और वर्क डन इक्वल टू होता है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। अगर वर्क डन ही जीरो है तो change in kinetic energy zero हो जाएगी। क्या तो फील दिए सर ने, वर्क, पावर, एनर्जी और circular motion दोनों के कंसेप्ट एक साथ सिखा दिए। देख रहे हो, वर्क एनर्जी थ्योरम याद तो है? वर्क डन क्या होता है? Equal to change in kinetic energy. अब सोचो अगर ये बेचारा सेंट्रीपिटल फोर्स वर्क ही नहीं कर पा रहा है, हमेशा 90 डिग्री पे लग रहा है, तो वर्क डन ही जीरो है, तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? जीरो। और काइनेटिक एनर्जी तो भैया स्पीड पे कांस्टेंट, मतलब स्पीड पे डिपेंड करती है, तो चेंज इन स्पीड भी जीरो है, स्पीड मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड जीरो है, और इसीलिए स्पीड यहाँ पे कांस्टेंट हो जाता है। बेटा बताओ फील आई है? बहुत जबरदस्त चीज सिखा दी है मैंने। तो हमने ये देखा, अगर कंक्लूड करना चाहें इसको दो मिनट के अंदर, तो हम ये बोलेंगे कि भाई साहब uniform circular motion में पार्टिकल पे लगने वाला फोर्स या फिर पार्टिकल पे लगने वाला एक्सेलरेशन, लीनियर एक्सेलरेशन सेंटर की तरफ है और पार्टिकल का इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी उसके परपेंडिकुलर है, तो वो फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स, उस पर कोई वर्क नहीं कर पाता, और क्योंकि वर्क नहीं होता है तो स्पीड भी चेंज नहीं होती है, स्पीड भी चेंज नहीं होती है। क्या बात है सर, बढ़िया फील आ गई। अच्छा तो फिर ऐसे सोचो कि चलो uniform circular motion तो ठीक था, ये जो नॉन यूनिफॉर्म में स्पीड चेंज हो गई, भाई साहब ये किसने करा दिया फिर चेंज? अभी तो सर बता रहे थे कि सेंट्रीपिटल तो सेंटर की तरफ लगता है बच्चों, ये तो वर्क ही नहीं कर सकता, तो ये तो स्पीड को चेंज ही नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ तो स्पीड चेंज हुई है बेटा। अरे ये क्या चल रहा है यहाँ पे? तो असल में कहानी ऐसी है ना कि एक और एक्सेलरेशन होता है। अब तुम पेशेंस लूज मत करना, ठीक है, अब तुम पेशेंस लूज मत करना। एक एक्सेलरेशन तो हमेशा सेंटर की तरफ होता ही है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कहते हैं। बताओ इस सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का जॉब क्या है, इसका लाइफ में एम क्या है? इसका एम बस इतना है कि ये डायरेक्शन को चेंज करता रहता है, डायरेक्शन को चेंज करना इसका काम है, that's it. इसको बाकी किसी चीज से मतलब नहीं है, इसको किसी चीज से मतलब नहीं है। अगर पार्टिकल ऐसे जा रहा था तो ऐसे ना जाने के बजाय ऐसे घूम जाएगा because of centripetal. इसका काम बस डायरेक्शन चेंज करना, पकड़ पकड़ के डायरेक्शन चेंज करता रहता है, दैट्स it. Velocity कोई चेंज नहीं करता ये, लेकिन वेलोसिटी तो चेंज हुई है नॉन यूनिफॉर्म में, तो किसी ने तो कराई होगी, ऐसा थोड़ी है पैरानॉर्मल एक्टिविटी चल रही है यहाँ पे, अपने आप वेलोसिटी चेंज हो गई। तो बेटा एक एक्सेलरेशन टेंजेंशियल डायरेक्शन में भी पाया जाता है, एक एक्सेलरेशन टेंजेंशियल डायरेक्शन में भी पाया जाता है, जिसे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कहा जाता है। कितना आसान है देखो, एक एक्सेलरेशन टेंजेंशियल डायरेक्शन में भी पाया जाता है, जिसे कहा जाता है बेटा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, और ये टेंजेंशियल एक्सेलरेशन रिस्पॉन्सिबल है वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज कराने के लिए। आहा हा, क्या जबरदस्त फील दी है सर ने। फील आई है ना बेटा? फील आ गई है? सोचो, फील बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी क्लास में, है ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते अपन। तो देखो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का काम क्या है? मैग्नीट्यूड को चेंज कराना इसका काम है, ये मैग्नीट्यूड को चेंज कराता है। अब आप बोलोगे कि सर तो फिर uniform circular motion में क्यों नहीं पढ़ाया हमें टेंजेंशियल? उसका आंसर तुम्हें खुद ही मिल जाएगा, क्योंकि मैग्नीट्यूड तो चेंज हो ही नहीं रहा था। तो अगर मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा था स्पीड का, तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन था क्या? नहीं था। अरे वो होता तो मैग्नीट्यूड चेंज कर देता बेटा, है ही नहीं, कहां से चेंज करेगा, <laughs> राइट? तो इसीलिए नहीं पढ़ाया था। तो uniform circular motion में अल्फा तो जीरो होता ही है, एंगुलर एक्सेलरेशन तो जीरो होता ही है, ए टी भी जीरो होता है। और एक और बात आपको बता दूं जो आपको सुन के बड़ा अच्छा लगेगा कि ए टी यानी कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है बेटा alpha into R, please remember that, ठीक है, अल्फा इंटू are. अब खुद सोचो, स्वयं विचार करो, जब अल्फा ही जीरो है यूनिफॉर्म में तो ए टी भी तो जीरो हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है। देखा क्या रिलेट कर पाए आप हर चीज को। अब जब आप कंक्लूड करोगे ना uniform circular motion को, तो देखो आप क्या क्या बोलोगे, वही बोलोगे स्पीड कांस्टेंट, ओमेगा भी कांस्टेंट, अल्फा जीरो, और अल्फा के जीरो होने से ए टी भी जीरो। और सही बात है, बिल्कुल बढ़िया लॉजिक बन रहा है कि भाई अगर ए टी जीरो है, इसका काम है मैग्नीट्यूड को चेंज कराना, अब ये अगर जीरो है तो मैग्नीट्यूड चेंज होने से रहा, इसलिए ओमेगा कांस्टेंट है। देख रहे हो कैसे रिलेट कर पा रहे हो आप। ए टी जीरो है, इसका काम है मैग्नीट्यूड को चेंज कराना, वो है ही नहीं, वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है uniform circular motion में, तो मैग्नीट्यूड कौन चेंज कराएगा? कोई भी नहीं। तो बढ़िया कहानी चलती रहती है सेम मैग्नीट्यूड के साथ। लेकिन एसी तो हमेशा है, अगर circular motion है तो एसी पक्का है वहां पे, यानी कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, क्योंकि उसका काम डायरेक्शन चेंज कराना है। अगर कोई एक्सेलरेशन है ही नहीं जो डायरेक्शन चेंज कराए तो circular motion कैसे होगा? मान लो एक पार्टिकल ऐसे जाना चाहता है, ये चाहता है कि कोई इसकी डायरेक्शन चेंज करा दे, बट एसी मान लो है ही नहीं वहां पे, तो ये पार्टिकल ऐसे ही चलता रहेगा, थोड़ा ना circular motion होने वाला है, चुपचाप निकल लेगा ये। लेकिन अगर सपोज करो एसी है ऊपर की तरफ, तो इस पार्टिकल को ऐसे घुमा देगा, फिर एसी इस तरफ आ जाएगा, उसको ऐसे घुमा देगा, समझ रहे हो? तो ऐसे हमेशा इसका डायरेक्शन चेंज करा करा के सर्कल कराता रहता है। आहा हा, मुझे तो जबरदस्त वाली फील आई है। यहाँ पे पानी पूरा भर चुका है, फील की गंगा बह चुकी है बहुत बढ़िया से, डुबकी लगा लो, मैं तो कहता हूँ सारे पाप धुल जाएंगे, है ना।
बताओ, रिवाइज करते हैं, कौन सा एक्सेलरेशन मैग्नीट्यूड चेंज कराएगा? एटी। कौन सा एक्सेलरेशन डायरेक्शन चेंज कराएगा? एसी। किस एक्सेलरेशन के बिना circular motion पॉसिबल ही नहीं है? एसी के बिना पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि एसी ही डायरेक्शन चेंज कराता है। क्या एटी के बिना circular motion पॉसिबल है? हाँ, देखो ये एटी के बिना हो तो रहा है circular motion. एटी अगर नहीं है तो कौन सा circular motion होता है? uniform circular motion होता है, वेलोसिटी चेंज नहीं होती, मतलब sorry magnitude of velocity change नहीं होता है। लेकिन अगर एटी है तो कौन सा circular motion होता है? वो होता है नॉन यूनिफॉर्म, क्योंकि वहां पे स्पीड का मैग्नीट्यूड भी चेंज हो जाता है। ठीक है बेटा, अब मैंने जो ये पिछले दो मिनट में जो भी मैंने रिवाइज कराया ना, एक काम करना सेशन के बाद इसको आप एक बार जल्दी से लिख लेना अपनी कॉपी में जो भी मैंने बोला है ना। चलिए बहुत बढ़िया बच्चों, आगे बढ़ते हैं बेटा। तो ये डायग्राम देखो, ये डायग्राम देखो, आपको फील आएगी। और यहाँ पे अगर आप देखोगे बेटा तो इस डायरेक्शन में एटी दिखा रखा है टेंजेंशियल डायरेक्शन में, और यहाँ पे दिखा रखा है ए आर, दोनों है ए आर या फिर ए सी, एक ही बात है ना, रेडियल बोलो चाहे सेंट्रीपिटल बोलो एक ही बात होता है। हाँ, टी अलग होता है टेंजेंशियल। तो बताइए, नेशन वांट्स टू नो कि अगर यहाँ पे एटी भी एग्जिस्ट करता है, ए आर भी एग्जिस्ट करता है, तो ये कौन सा circular motion है? डेफिनेटली ये नॉन, अच्छा रेड से नहीं लिखना होता है ना, हाँ रेड मेरे प्यारे बच्चों को पसंद नहीं है, नहीं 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 रेड से नहीं लिखेंगे, ऐसे कैसे सर। हाँ तो किससे लिख लें, वाइट से लिख लेते हैं चलो। तो ये बेटा नॉन uniform circular motion है, क्योंकि यहाँ पे एटी भी नॉन जीरो है और ए आर भी नॉन जीरो है। ठीक है बेटा, दोनों ही नॉन जीरो है, मतलब दोनों एग्जिस्ट करते हैं। अच्छा सोचो, अगर एटी जीरो हो जाए लेकिन ए आर नॉन जीरो हो, यानी कि सेंट्रीपिटल नॉन जीरो हो, तो कौन सा circular motion होगा? ये कहलाता है uniform circular motion. ठीक है, ये कहलाता है यूनिफॉर्म। तो सिंपल सी बात हो गई, कंक्लूड कर देते हैं। यूनिफॉर्म में टेंजेंशियल जीरो होता है, नॉन यूनिफॉर्म में टेंजेंशियल जीरो नहीं होता है। हालांकि सेंट्रीपिटल या फिर रेडियल तो दोनों में ही नॉन जीरो होना ही पड़ेगा, इसके बिना तो circular motion ही पॉसिबल नहीं है। ये जीरो हो गया तब तो circular motion ही नहीं हो पाएगा, जब सेंट्रीपिटल फोर्स ही नहीं है तो काहे का circular motion है ना बेटा। चलो बहुत बढ़िया, तो ये हो गया। अच्छा, कई बार आपसे नेट एक्सेलरेशन पूछ लेते हैं, कई बार आपसे नेट लीनियर एक्सेलरेशन पूछ लेते हैं। तो देखो, एक तो एटी होता है टेंजेंशियल डायरेक्शन में, एक हो सकता है एसी सेंटर की तरफ, या फिर एआर कह लो। तुम कंफ्यूज तो नहीं होते हो? कई बार एआर लिखा होता है, कई बार एसी लिखा होता है, कंफ्यूज मत हो जाना कि सर ने यहाँ एसी लिख दिया, पिछली स्लाइड में इधर एआर लिखा था, पता नहीं क्या पढ़ाते रहते हैं सर। ऐसा मत सोचना बेटा, दोनों ही ठीक है। ठीक है, रेडियल सेंट्रीपिटल एक ही बात है। अच्छा, इसका नेट क्या होगा? देखो, अगर दो वेक्टर्स ऐसे हैं तो नेट यहाँ कहीं से जाता है बीच से, और नेट का फॉर्मूला होता है under root of x square plus y square, तो under root A C square plus A T square, ये बेटा नेट एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है। सिंपल वेक्टर्स यार, कुछ भी नहीं है, सिंपल वेक्टर्स है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। देखो ये क्वेश्चन आया था प्रीवियस ईयर में, Let A R A T represent radial and tangential acceleration, जैसा कि मैंने आपको पढ़ाया, और पूछते हैं the motion of a particle may be circular if. Motion of particle circular कब हो सकता है? पहला ऑप्शन बोलते हैं A R zero A T zero. भाई जैसे ही ए आर जीरो दिख जाए ना तुरंत बोल देना सर्कुलर तो पॉसिबल नहीं है, है ना, सर्कुलर तो नहीं हो सकता भाई साहब, निकल लो यहाँ से। रेडियल ही नहीं है, सेंट्रीपिटल ही नहीं है इसका मतलब, तो फिर काहे का circular motion नहीं हो सकता। अच्छा दूसरे में भी देखो वही कहता है दोबारा नमूना, ए आर जीरो नहीं हो सकता, circular motion पॉसिबल ही नहीं है। हाँ ए आर नॉन जीरो बिल्कुल हो सकता है circular motion, मुझे ए टी देखने की जरूरत भी नहीं है। जैसे ही मुझे दिखा ना कि ए आर नॉन जीरो है, मैं बोल दूंगा circular motion तो होगा। हाँ ए टी के होने या ना होने से ये पता चलता है कि ये circular motion यूनिफॉर्म होगा या नॉन यूनिफॉर्म होगा, बस इतना बताता है ए टी। बाकी काम तो पूरा ए आर का है, ए आर डिसाइड करता है, ए आर किंग है, किंग है वो, वो बोलता है कि circular motion होगा कि नहीं होगा। बाद में ए टी तो बस इतना डिसाइड करता है कि circular motion यूनिफॉर्म होगा या नॉन यूनिफॉर्म होगा, ठीक है। तो अगर ए आर है, नॉन जीरो है, तो circular motion तो होगा, तो अपना आंसर तो सी है। लेकिन ए टी नॉन जीरो देख के आप ये बात भी बता सकते हो कि ये नॉन uniform circular motion होगा, है ना बेटा। ए टी है वहां पे, ए टी नॉन जीरो है, नॉन जीरो है मतलब ए टी है, ए टी एग्जिस्ट करता है, एग्जिस्ट करता है तो वो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज करा देगा, और वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज हो जाएगा तो नॉन uniform circular motion. दिल बनाइए फटाफट और लाइक करिए सेशन को और सब्सक्राइब करिए चैनल को। ये दो तीन चीजें करना आपके लिए बहुत जरूरी है, वरना आपको पता है मैं कवर लगा देता हूँ इसके ऊपर, है ना। कभी लगाने की नौबत नहीं आई क्योंकि आप लोग लाइक कर देते हो, ठीक है, तो करते रहो, ठीक है बेटा। C is the correct option, सभी का आगे आंसर है ना। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं बेटा vertical circular motion में, जो कि लास्ट टॉपिक है इस पूरे चैप्टर का, है ना। हमने बैंकिंग ऑफ रोड्स बहुत अच्छे से पढ़ा है, with friction, without friction, with banking, banking के साथ फ्रिक्शन, सब पढ़ा दिया है। और अब आपको मैंने ये भी पढ़ा दिया कि यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म क्या होता है, है ना। अब देखो बच्चों, यहाँ पे जो आपको देखने को मिल रहा है, तो बेटा यहाँ पे जब ये मार्बल ऐसे मूव करता है, राइट, ऐसे मूव करके ऐसे जब मूव करता है इस पे, तो वर्टिकल प्लेन पे ना ग्रेविटी लगती है नीचे की तरफ, लगेगी ना ग्रेविटी नीचे की तरफ, तो यहाँ पे ये नॉन uniform circular motion होता है। सबसे पहले तो ये समझ लो आप, क्यों होता है नॉन यूनिफॉर्म, क्योंकि स्पीड कम ज़्यादा हो सकती है ना। देखो जब ये यहाँ से ऊपर जाएगा तो इसकी स्पीड कम होती जाएगी, क्योंकि ग्रेविटी है नीचे की तरफ, तो ये डिसेलरेट करेगा, समझ पा रहे हो। देखो जब ये ऐसे आएगा, ऊपर जाने की कोशिश करेगा, तो ग्रेविटी नीचे है ना, डिसेलरेट करा देगी, वही तो टेंजेंशियल फोर्स है वहां पे, ठीक है। फिर ये जब ऐसे नीचे आ रहा होगा, नीचे जब ये आ रहा होगा तो ग्रेविटी इसको क्या करेगी, एक्सेलरेट करा देगी। तो एक बात समझ में आ गई क्या कि vertical circular motion generally generally अगर लिखा नहीं है कि कांस्टेंट वेलोसिटी है, अगर लिख दिया कांस्टेंट वेलोसिटी तो हम मान लेंगे यूनिफॉर्म है, बट इन जनरल कह रहा हूं बेटा कि ये नॉन यूनिफॉर्म ही होता है, ठीक है। बहुत बढ़िया सर।
अब बताओ इसमें करना क्या है, राइट? क्या फाइंड करना चाहते हो आप सर, ये बताओ। तो बेटा पहले तो इसको ध्यान से देखो, देखो 2.5 आर हाइट से निकाला है तो circular motion हुआ, ठीक है। 2.7 आर हाइट से छोड़ा है तो भी देखना circular motion होगा, लेकिन अगर 2 आर से किया तो देखना circular motion नहीं होगा। ओ ये क्या हुआ? हाँ यही तो हमें समझना है। देखो 2.5 आर में हुआ circular motion, 2.7 में भी देखना हुआ circular motion, बढ़िया वाला हुआ, जबरदस्त वाला हुआ। हाइट जब 2 आर रखा है तो नहीं हुआ, यानी कि ये हाइट अगर आप कम रखोगे तो ऐसा क्या हो रहा है, तो बॉल को कम एनर्जी मिल रही है, M G H, M G H, M G H, है ना, कम एनर्जी मिल रही है, कम पोटेंशियल एनर्जी। तो बॉल के पास अगर कम एनर्जी है, वो कम एनर्जी के साथ जब यहाँ पे जा रहा है तो पूरा सर्कल नहीं कर पा रहा है, है ना, बीच में ही उसका कांटेक्ट लूज हो गया। तो सर क्या कंडीशन है, या फिर या फिर उसको ऐसे बोला जाए कि बॉल की मिनिमम स्पीड, देखना ध्यान से सुनना, बढ़िया है ये क्वेश्चन, बढ़िया है और डायरेक्ट इससे क्वेश्चन आते हैं। तो मैंने बोला कि यहाँ पे जब सर्कल के लिए इसको आगे बढ़ना है ना, तो बॉटम मोस्ट पॉइंट पे मिनिमम उसके पास मिनिमम कितनी स्पीड होनी चाहिए कि circular motion हो जाए, ये निकालना होता है बेटा हमें, we minimum. Minimum ही क्यों निकालते हैं? देखो मिनिमम के बाद अगर आप स्पीड बढ़ाते जाओ, खूब स्पीड में भेजो तो circular motion तो हो ही जाएगा। तो हम ये जानना चाहते हैं कि मिनिमम कितनी स्पीड रखें कि circular motion हो जाए। हाँ, उससे कम अगर रखा स्पीड उस मिनिमम वैल्यू से, मान लो मिनिमम स्पीड की वैल्यू आई 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू आई 5 मीटर पर सेकेंड, तो इसका मतलब है अगर यहाँ पे 5 स्पीड है तो circular motion हो जाएगा, 6 है तो भी हो जाएगा, 6 है तो, तो भी हो जाएगा, 7 है तो भी हो जाएगा, 10 है तो भी हो जाएगा। लेकिन अगर 5 से कम हो गई स्पीड, मान लो यहाँ पे आपने फेंका विथ 2 मीटर पर सेकेंड, तो उसको कम एनर्जी मिल पाई, तो बेचारा पूरा नहीं जा पाएगा, बीच में ही वापस लौट आएगा, circular motion नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले तो मैं आपको ये मिनिमम स्पीड का फॉर्मूला बता देता हूं। इस मिनिमम स्पीड का बॉटम मोस्ट पॉइंट पे, ठीक है, बॉटम मोस्ट पॉइंट पे जो मिनिमम स्पीड का फॉर्मूला होता है वो होता है बेटा under root of five G R. Five G R, G is the acceleration due to gravity, R is the radius of the track, ठीक है, radius of the track. Circular है तो रेडियस भी तो होगा, है ना। बहुत बढ़िया सर, समझ में आया। मतलब अभी क्या समझ में आएगा, अभी तो याद कर लो फॉर्मूला, डेराइव करके दिखाता हूं तब फील आएगी, ठीक है। देखो अगर आप आर वाला केस ध्यान से देखोगे, ये तो 2.5 वाला है, है ना, चलो ये तो हो गया, ये 2.7 वाला है, इसमें भी हो जाएगा। आर वाला केस जरा ध्यान से देखना है ना, देखो आर में हुआ ऐसा, ओ भाई यहां से ऐसे वापस आ गया था वो, देखा तुमने, यहां से वापस आ गया था।
तुम्हें पता है ये बॉडी यहाँ से वापस जब आई तो क्या हुआ एक्चुअली? कांटेक्ट लूज हो गया ट्रैक के साथ। देखो टू are वाले में, देखो वहीं से वापस आ गया वो, कांटेक्ट लूज कर गया वो ट्रैक के साथ। और कांटेक्ट लूज जब होता है ना बेटा, तो हम बोलते हैं वहां पे नॉर्मल फोर्स जीरो हो गया, है ना, नॉर्मल फोर्स जीरो हो गया। अब हमने इतनी कम एनर्जी दी थी बॉल को कि यहीं पे जाके नॉर्मल फोर्स जीरो हो गया, है ना, और बॉल वहीं से कांटेक्ट लूज करके निकल लिया। तो ऐसा क्या लिमिटिंग केस होगा, एटलीस्ट कहां तक, एटलीस्ट कहां तक नॉर्मल फोर्स अगर जीरो ना हो तो हमारा काम चल जाएगा। वो पॉइंट होता है बेटा टॉप मोस्ट पॉइंट। वो पॉइंट कौन सा होता है? Top most point. तो हम लिमिटिंग कंडीशन में ऐसा बोलते हैं कि अगर कांटेक्ट इसके पहले लूज नहीं हुआ, मतलब यहां से यहां तक पूरा बढ़िया कांटेक्ट रह गया, अगर यहां जाके कांटेक्ट जीरो हो भी जाता है ना, हो भी जाता है अगर, तो भी पार्टिकल के पास थोड़ा इनर्शिया होगा, यानी कि इस तरफ एक स्पीड होगी, है ना, उस स्पीड की वजह से ये पार्टिकल डायरेक्टली नीचे जाने के बजाय इसी से जाके टकराएगा और circular motion फिर भी हो जाएगा। समझ रहे हो? मतलब ऐसा कौन सा पॉइंट है जहां तक, एटलीस्ट जहां तक आपको नॉर्मल फोर्स चाहिए, एटलीस्ट चाहिए वहां तक, वो कौन सा पॉइंट है बेटा? Top most point. तो हम क्या बोलते हैं, हम तो मिनिमम निकालते हैं। देखो इंडिया में हम एफिशिएंसी की बात करते हैं कि भाई मुझे पहुंचना तो है वहां, लेकिन फ्यूल मुझे मिनिमम जलाना है। ऐसा होता है ना? ऐसा थोड़ी है मुझे बिल्कुल 200 की स्पीड पे लेके जाओ, फुल स्पीड में लेके जाओ, मुझे पहुंचना है वहां। हम इंडियंस ऐसे सोचते हैं कि ठीक है भाई साहब, इतना इमोशनल क्यों हो रहे हो, circular motion तो मुझे करना है, लेकिन ऐसे करना है कि मिनिमम स्पीड में काम चल जाए, मिनिमम खर्चा हो हमारा, ज़्यादा तेल वेल जलाना ना पड़े। तो हमने बोला अच्छा, तो अगर ऐसा है तुम्हारा रिक्वायरमेंट, तो उस रिक्वायरमेंट को पूरा ऐसे कर सकते हो कि एटलीस्ट इस पॉइंट तक नॉर्मल फोर्स जीरो ना हो, उसके बाद हो जाए, ठीक है। लेकिन लिमिटिंग कंडीशन में हम ये बोलते हैं कि चलो यहाँ पे अगर नॉर्मल फोर्स जीरो हो जाए तो भी आपका circular motion हो जाएगा, क्योंकि ये पार्टिकल इनर्शिया में होगा ना। कुछ बच्चे ऐसा सोच रहे होंगे कि सर एक बात बताओ, अगर यहाँ पे नॉर्मल फोर्स जीरो हो गया, मान लो मैं एक ट्रैक यहाँ पे बनाता हूँ, ठीक है, कुछ बच्चे ऐसा सोच रहे हैं, अभी मुझे पता है तुम कैसा सोचते हो, मुझे सब पता होता है, अंतर्यामी हूं मैं, ठीक है। देखो कुछ बच्चे ऐसा सोच रहे हैं कि सर देखो पार्टिकल ऐसे चलता जा रहा था, चलता जा रहा था, चलता जा रहा था, सर बोलते हैं यहाँ पे आके नॉर्मल फोर्स जीरो हो गया, तो सर ये तो नीचे ऐसे गिर जाएगा, ये लो टुपुक खत्म, तो कहाँ हुआ circular motion? बेटा ऐसा नहीं होगा, इनर्शिया नाम की भी कोई चीज होती है। ये पार्टिकल ऐसे चल रहा था, उसकी कुछ स्पीड थी यहाँ पे बेटा, तो स्पीड है अगर उसके पास तो ऐसा थोड़ी वो नीचे गिर जाएगा वहां से। तुम्हारी अचानक से इधर स्पीड है, तुम उधर जा रहे हो, तुम अचानक से नीचे थोड़ा ना गिर जाओगे, तुम आगे भी जाओगे और नीचे भी जाओगे, इसलिए सर्कल पॉसिबल होता है।
तो सब लोग मुझे बताइए, क्या ये पॉइंट आपके भेजे में घुस गया है कि अगर मिनिमम स्पीड से circular motion करवाना है तो लिमिटिंग कंडीशन में हम बोलेंगे कि टॉप मोस्ट पॉइंट पे नॉर्मल फोर्स जीरो होगा तो भी circular motion हो जाएगा। उससे पहले जीरो नहीं होना चाहिए, उससे पहले जीरो हो गया तो गड़बड़ है। सोचो अगर उससे पहले जीरो हो गया, जैसे ये वाला केस है ना, उसमें पहले ही जीरो हो गया, तो बेटा ये पार्टिकल ऐसे चल रहा था, ऐसे चल रहा था, मान लीजिए यहाँ पे कॉन्टैक्ट लूज हो गया, तो हालांकि उसके पास इनर्शिया है तो इनर्शिया की वजह से थोड़ा तो ऊपर जाएगा, बट फिर तो नीचे गिरना पड़ेगा प्रोजेक्टाइल मोशन करके। यहाँ पे भी तो वही हुआ, देखो ये ऐसे जा रहा था बेचारा, यहाँ पे इनर्शिया की वजह से थोड़ा ऊपर गया लेकिन फिर तो नीचे गिरा। देखना टू are वाला केस, ठीक है, टू are वाला केस देखना आप लोग, ये टू are वाला है ना, देखो देखो थोड़ा ऊपर गया वो पहले, वो चाहता था कि मैं सर्कल कर लूं बट उसको आगे साथ नहीं मिल पाया तो नीचे गिर गया, वो क्या कर सकता है। बट यहाँ पे भी पार्टिकल चाहेगा कि मैं सर्कल कर लूं, आगे जाके टकराएगा इससे और फिर नॉर्मल फोर्स मेंटेन हो जाएगा बेटा, है ना। गजब वाली फील दी है मैंने आपको, मतलब पढ़ाते पढ़ाते मुझे समझ में आ गया कि मैंने बहुत जबरदस्त वाली आपको फील दे दी है। तो please remember, top most point पे नॉर्मल फोर्स जीरो हमें करना होता है टू डेराइव, ठीक है बेटा, उससे पहले नॉर्मल फोर्स जीरो नहीं होना चाहिए। चलिए अब इसको डेराइव करते हैं। हमने क्या बोला, मान लो यहाँ पे जो स्पीड रिक्वायर्ड है, है ना, जो स्पीड रिक्वायर्ड है बॉटम मोस्ट पॉइंट पे, उसको मैं कहता हूँ वी मिनिमम, ठीक है। अब डेरिवेशन देख लो, इसको मैं क्या कह रहा हूँ बच्चों, वी मिनिमम, ठीक है सर। अब ये पार्टिकल ऐसे चलते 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 जब यहाँ पहुंचेगा टॉप मोस्ट पॉइंट पे, तो इसकी स्पीड इधर हो जाएगी, क्योंकि ऐसे घूम रहा है देखो एंटी क्लॉकवाइज, है ना, तो टेंजेंशियल स्पीड इधर हो जाएगी। मान लो वो स्पीड v है, कुछ तो v है, कुछ तो स्पीड होगी v है। और यहाँ पे बेटा हमने क्या बोला, नॉर्मल फोर्स जीरो चाहिए मेरे को, normal force, contact force zero चाहिए। तो देखना क्या क्या फोर्सेस लगेंगे, ठीक है। ये पार्टिकल है तो ग्रेविटी मैया इस पे नीचे फोर्स लगाएगी, which will be M G, है ना बेटा, वो तो लगना ही है, उसके बिना कैसे काम चलेगा, एम जी तो होगा। और आपको पता है कि पार्टिकल के फ्रेम से बाहर की तरफ एक फोर्स लगेगा जिसे हम कहते हैं centrifugal force, centrifugal force which will be how much, M V square by R. अब सोचो अगर यहां पे नॉर्मल फोर्स होता, होता अगर, तो क्या होता, तो वो इस डायरेक्शन में होता नॉर्मल फोर्स। समझ पा रहे हो इस बात को आप? देखो पार्टिकल पे ट्रैक, ये जो ट्रैक है ना सर्कुलर ट्रैक, वो पार्टिकल पे इधर फोर्स लगाता, पुशिंग फोर्स होता है ना नॉर्मल फोर्स। देखो पार्टिकल यहाँ पे है, बॉल यहाँ पे है, तो ये जो सॉरी ये जो ट्रैक है वो यहाँ पे है, बॉल यहाँ पे है, तो उसको नीचे की तरफ ऐसे पुश करता वो, ठीक है, तो नॉर्मल फोर्स लगता। लेकिन यहाँ पे नॉर्मल फोर्स कितना है बेटा, जीरो। नॉर्मल फोर्स कितना है, जीरो, लिमिटिंग कंडीशन। तो अगर नॉर्मल फोर्स जीरो है तो ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को बैलेंस करेंगे और आप लिखोगे इक्विलिब्रियम पे m g is equal to m v square upon r. बेटा मास और मास कैंसिल हो जाएंगे, यहां से आपको v की वैल्यू मिलेगी under root g into r. ओहो हो, मतलब टॉप मोस्ट पॉइंट पे कितनी मिनिमम वेलोसिटी होनी चाहिए, अंडर रूट जी आर. बहुत बढ़िया सर, फील आई है ना, इसकी स्पीड आ गई। लेकिन क्या हमें यही निकालना था?
हमें तो बॉटम मोस्ट पॉइंट की मिनिमम स्पीड निकालनी है। कोई बात नहीं, ये निकाल लिया ना, अब ये अपने आप आ जाएगा, देखना एनर्जी कंजर्वेशन से आ जाएगा। ठीक है बेटा, देखो एनर्जी कंजर्वेशन में हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कि देखो सर इसको हम लोग रेफरेंस लाइन मान लेते हैं और कह देते हैं कि यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, कह सकते हैं ना बेटा, पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, बहुत बढ़िया। काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, हाफ एम वी मिनिमम का स्क्वायर, क्योंकि वहां पे स्पीड वी मिनिमम है, बहुत बढ़िया। अच्छा, इस पॉइंट से ये पॉइंट कितना ऊपर है, ये हाइट कितनी है इस पॉइंट की बेटा, डायमीटर के बराबर, यानी कि टू are के बराबर है, है ना। ये देखो हाइट कितनी है, two R which is diameter. तो यहां पे कितनी पोटेंशियल एनर्जी लिखोगे बच्चों, यहां पे आप पोटेंशियल एनर्जी लिखोगे M G into two R, है ना, M G into two R, M G H, M G H two R, है ना, बहुत बढ़िया। और काइनेटिक एनर्जी कितनी लिखोगे, हाफ एम वी स्क्वायर, और यहाँ पे वेलोसिटी की वैल्यू है बेटा अंडर रूट जी आर, इसका स्क्वायर करोगे तो ये सिर्फ जी और आर बच जाएगा, है ना, we square कर दिया। अब कर दो एनर्जी कंजर्वेशन। देखो टॉप मोस्ट पॉइंट पे टोटल एनर्जी बोलो बेटा, half M G R which is the kinetic energy plus और क्या एनर्जी है, two M G R which is the potential energy equal to, नीचे तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो है ना, यहाँ की एनर्जी बराबर नीचे की एनर्जी कर रहा हूँ, that's it. तो यहाँ पे हाफ एम वी मिनिमम का स्क्वायर, यही वी मिनिमम मुझे निकालना है। देखो क्या क्या कैंसिल हो रहा है बच्चों, एम एम और एम तो कैंसिल हो जाएंगे, है ना। आप जब इन दोनों को ऐड करोगे तो क्या बनेगा, देखो टू टू जा फोर, फोर प्लस वन फाइव, ये बनेगा आपका five by two G R is equal to one by two V M का स्क्वायर। ये टू और you to cancel, और देखो आंसर वही आया जो सर ने आपको बताया था, under root of five G R. देख रहे हो बेटा, ये मिनिमम स्पीड रिक्वायर्ड होती है अगर पार्टिकल को सर्कल करना है, और ये मिनिमम स्पीड कहाँ पे रिक्वायर्ड है, बॉटम मोस्ट पॉइंट पे। फील आई है क्या? तो फटाफट दिल बनाइए, तुम मुझे दिल दो, मैं तुम्हें फील दूंगा, तुम्हें पता ही है। और बेटा लाइक करो सेशन को, वरना तुम्हें पता ही है कि मैं कपड़े सील दूंगा इसके ऊपर, है ना। हाँ कम ऑन। हम्म, तो ये हो गया बेटा, है ना, ये हमें पता चल गया कि बॉटम मोस्ट पॉइंट पे इतनी स्पीड चाहिए, which is how much, root five G R. चलिए बहुत बढ़िया बात है सर। एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं। इस क्वेश्चन में बोला गया कि एक फ्रिक्शनलेस ट्रैक है A B C D E, it ends in a circular loop. देखो यहां से शुरू करता है, ऐसे जाता है, बाद में सर्कल है, पहले तो फ्रिक्शनलेस ऐसा ट्रैक है, है ना। बोल रहे हैं बॉडी स्लाइड कर रहा है पॉइंट ए से, हाइट फाइव मीटर है, यहाँ पे जो बॉडी है उसकी हाइट कितनी है बेटा, फाइव मीटर है ट्रैक पे। पूछ रहे हैं find the maximum value of R for a body to complete the circular loop completely, मतलब पूरा सर्कल हो जाए ऐसा आर का वैल्यू बताओ।
तो देखना कितना आसान है, मैं आपको समझाता हूँ। देखो बेटा, बताओ इस पॉइंट पे यानी कि बॉटम मोस्ट पॉइंट पे कितनी स्पीड चाहिए मिनिमम? मिनिमम आपको कितनी स्पीड चाहिए बताओ। सर हमें जो मिनिमम स्पीड चाहिए उस पॉइंट पे, है ना, आवाज़ आवाज़ सब बढ़िया से आ रही है ना? हाँ, कितनी स्पीड चाहिए मिनिमम बेटा हमें? रूट फाइव जी आर. तो यहाँ पे हम लिखेंगे मिनिमम स्पीड रिक्वायर्ड है रूट फाइव जी आर. अच्छा, अगर इतनी स्पीड चाहिए तो काइनेटिक एनर्जी कितनी चाहिए वहां पे? काइनेटिक एनर्जी चाहिए हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ एम वेलोसिटी का स्क्वायर करेंगे तो सिंपल फाइव जी आर बन जाएगा। इतनी काइनेटिक एनर्जी चाहिए बॉटम मोस्ट पॉइंट पे। ठीक है, बहुत बढ़िया, आया समझ में। तो बेटा एक बात बताओ कि यहां पे, यहां से तो रिलीज किया है तो यहां पे काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी क्या? यहां से तो रिलीज किया है ना, तो काइनेटिक एनर्जी वहां से जीरो होगी। और अगर इस रेफरेंस पे मैं कह लूं कि पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, कह सकता हूं ना बेटा, किसी भी रेफरेंस पे कह सकता हूं, इस पे कह लेता हूं, क्या दिक्कत है तुम्हें। तो यहाँ अगर पोटेंशियल एनर्जी जीरो है तो ये पॉइंट तो फाइव सेंटीमीटर ऊपर है, तो यहाँ कितनी पोटेंशियल एनर्जी होगी बेटा? यहाँ पे हो जाएगी एम जी एच, फिर से वही है ना, तो ये फाइव सेंटीमीटर में है, इसको जरा याद रखना, ठीक है। वैसे तो मीटर में रखना चाहिए कायदे से, बट कैंसिल हो जाएंगी चीज़ें तो मेरे को आंसर भी सेंटीमीटर में मिल जाएगा, इसलिए मैं ऐसे ही रख रहा हूँ फिलहाल, ठीक है। अब इन दोनों को आप इक्वेट करोगे, क्या करोगे, यहाँ की टोटल एनर्जी बराबर यहाँ की टोटल एनर्जी, तो देखो क्या मिलेगा, ऊपर एनर्जी है बेटा एम जी इंटू फाइव बराबर, ये सेंटीमीटर में याद रखना प्लीज, बराबर half M into five into G into R. अब देखो एम और एम कैंसिल हो गए, जी और जी कैंसिल हो गए, है ना। यहां से फाइव और फाइव को भी मैं कैंसिल कर सकता हूं और आर की वैल्यू क्या मिल जाएगी, two into one, two centimetre, two centimetre will be the answer. बेटा मैंने यहाँ पे सेंटीमीटर में इसलिए लिख लिया था क्योंकि इस तरफ भी आर है तो यूनिट्स इतना मैटर नहीं करेगा, इधर भी आप कन्वर्ट कर सकते हो, इधर भी कन्वर्ट कर सकते हो, तो चलता है काम, ठीक है। वरना इसको अगर आप फाइव बाई हंड्रेड लिखोगे मीटर में कन्वर्ट करने के लिए तो रेडियस का आंसर भी टू बाई हंड्रेड आ जाएगा, यानी कि टू बाई हंड्रेड मीटर, फिर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो टू सेंटीमीटर आ जाएगा। तो यूनिट्स में प्लीज कंफ्यूज मत होना, अगर ऐसे स्टंट नहीं मार पाते हो आप, इसमें गलतियां हो जाती हैं, तो सिंपल हिसाब रखो, हमेशा मीटर में कन्वर्ट करो और आगे बढ़ो, है ना। हालांकि मुझे पता था कि सब कैंसिल हो जाएंगे इसलिए सेंटीमीटर में ही आंसर आ जाएगा, तो फर्क नहीं पड़ता है। बताइए फील आई है क्या? सिंपल क्वेश्चन था, है ना, बहुत बच्चों ने सही आंसर भी दिया है। Yes, D equal to two centimetre is the correct answer बच्चों, ठीक है बेटा, चलो बहुत बढ़िया। तो यस दैट्स इट. और डीपीपी पे क्वेश्चंस आप कर ही चुके हैं इसके, है ना, vertical circular motion वाले, तो बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। अगर vertical circular motion के क्वेश्चंस अभी तक नहीं करे हैं तो वो कर लेना, अब आपसे हो जाएंगे, ठीक है बेटा। चलिए बहुत बढ़िया, दैट्स इट फॉर टुडे. मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में। और आज जो नेक्स्ट क्लास होगी वो किस पे होगी, magnetism and matter part three, छः बजे होना है आपका, जिसमें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ मैग्नेटिक मटेरियल्स। तो आज की क्लास एक तरह से कह लो बैकलॉग क्लियर करने वाली क्लास है, है ना। ये दो चैप्टर्स बच गए थे आपके या दो टॉपिक्स बच गए थे, वो मैं करा रहा हूँ। आइकॉनिक के मैंने आपको सारे फायदे बता दिए, पर्सनल कोच मिलते हैं जो आपको स्टडी प्लानर्स देते हैं, तो डेफिनेटली आपकी बहुत हेल्प करेगा ये बेटा।
और प्राइसेस प्लस के ये हैं thirty four thousand six fifty और fifty thousand four hundred one year and two year. Six months का अगर लेना है तो आप डेफिनेटली आइकॉनिक लो, ज़्यादा फ़ायदेमंद है आपके लिए। और जी जी लाइफ कोड लगाओ, है ना। आइकॉनिक में आपको पर्सनल कोच मिल जाएंगे, थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास प्राइस है फॉर सिक्स मंथ्स, और वन ईयर का प्राइस है fifty eight thousand five hundred, two years का प्राइस है नाइन्टी थाउजेंड। बट हाँ, यहाँ पे है ना पर्सनल कोच मिलते हैं तो it is better. G G life code आपको लगाना है बच्चों, ठीक है। तो yes, Unacademy NEET toppers channel आपका चैनल है बेटा, सब्सक्राइब करो इसको, बेल आइकन दबा दो फटाफट से, and also hit the like button for this video. हम मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, have a nice day, enjoy.